हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल hamaribagiya. दोस्तों, आज बहुत दिनों के बाद आपके लिए एक अच्छा सा वीडियो मैं लेकर के आया हूं। दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे ऐसे 9 परमानेंट फूल जो कि बहुत अच्छे से इस समय फ्लावरिंग करते हैं, ख़ासतौर से बरसात के सीज़न में और गर्मियों में भी ये फ्लावर जो है बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन बरसात के सीज़न में इसकी रौनक देखते ही बनती है। तो चलिए कौन-कौन से वो फूल हैं उन पर बात करते हैं, उनको देखते हैं और किस तरीके से आप उनकी देखभाल कर सकते हैं जिससे कि लगातार फूल आते रहे, तो इस बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, इस सीरीज़ में जो सबसे पहला फूल है वो है अलमांडा का। यह दोस्तों अलमांडा का फूल बहुत ही प्यारा होता है और बहुत बड़े-बड़े होते हैं, बिल्कुल गुड़हल की तरह बड़े-बड़े ये फूल होते हैं और रोज़ाना जो है खिलते रहते हैं, लेकिन गुड़हल की तरह ये रोज़ नहीं मुरझाते हैं। एक फूल खिलता है तो 2 दिन तो ये टिकता ही है, कई-कई बार जो है इससे ज़्यादा समय भी ये टिक जाता है और पहला फूल सूखते-सूखते दूसरी कई सारी कलियां इसमें बन जाती है। ये फूल दोस्तों कई कलर में आते हैं। इसमें जो है आपने हल्का सा बिस्किट कलर में भी देखा था और एक कलर ये आप जो है देख रहे हैं, इसके अलावा येलो कलर में भी ये आता है। तो कई शेड में ये हो सकता है और थोड़ा बहुत जो है डार्क और जो हल्का रंग है दोनों में जो है ये मिलता है। एक जो है रेड कलर में भी आता है, लेकिन डार्क रेड वो होता है। और इस तरह से 4 तरीके के जो फूल है वो चारों के चारों मेरे पास इस समय है, लेकिन रेड में जो है इस समय उतनी फ्लावरिंग नहीं हो रही है क्योंकि पौधा काफ़ी छोटा है। येलो वाले में आप देख सकते हैं कि कितने सुंदर जो फूल है वो खिल रहे हैं। इसकी केयरिंग कम होती है और अगर इसको आप ज़मीन में लगा देंगे तो ये बेल की तरह बढ़ती जाती है। लेकिन दोस्तों अगर आप इसको बेल नहीं बनाना देना चाहते तो इसको जो है आप ट्री की तरह शेप दे सकते हैं। शुरू में थोड़ा सा आपको स्टिक का सहारा देना होगा, लेकिन बाद में जब इसकी ब्रांचेस थोड़ी सी मोटी हो जाती है तो आपको फिर सहारा देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसको कटाई छटाई करके जो है आप एक अच्छा सा लुक या अच्छा सा शेप जो है दे सकते हैं। और ये जो है गर्मियों में ही फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है और पूरे बरसात में भी फ्लावरिंग करता रहता है जब तक कि बहुत ज़्यादा ठंड ना पड़े। मैंने तो इसमें जो है दिसंबर तक पूरे जो है फ्लावरिंग करते हुए देखा है। मेरे गार्डन में ये जो है नवंबर दिसंबर में भी रहता है और फूल आने की स्टार्टिंग जो है अप्रैल महीने से हो जाती है, कई जगह मार्च में भी हो जाती है। तो बहुत ही अच्छा प्लांट है और हमेशा रहने वाला है। इसको आप अपने बगीचे में रख सकते हैं।
दोस्तों, अगला जो फूल है वो है मैक्सिकन पेटूनिया। क्या दोस्तों, मैक्सिकन पेटूनिया बहुत ही सुंदर फूल होता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में खिलती हैं और डेली सुबह सुबह जैसे ही आप इस पौधे को देखते हैं तो पूरा का पूरा पौधा जो है फूलों से भरा हुआ नज़र आता है और बहुत ही तरोताज़ा देखने में लगता है। हल्की सी भी अगर हवा चले तो इसके पंखुड़ियाँ जो है हिलती रहती है और बिल्कुल ऐसा लगता है मानो कि जो फूल है वो डांस कर रही हो। दोस्तों, इस पौधे को आप 8 इंच के पॉट में लगा सकते हैं या चाहे तो हैंगिंग बास्केट भी आप इसका तैयार कर सकते हैं। लेकिन इस फूल को जो है शाम को जिस समय ये सूख जाते हैं फूल उस समय हटा देना चाहिए, या उस समय अगर समय नहीं मिले तो अगले दिन मॉर्निंग में ज़रूर आप हटा दें, क्योंकि अगले दिन जो है वो जो फूल है वो पत्तों में चिपकने लगते हैं, काले काले से दिखाई देते हैं, तो अच्छा नहीं लगता है। अगर आप डेली थोड़ी सी केयर इसकी कर सकते हैं केवल फूलों को हटाने का, तो ये फूल आपके लिए बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, अगला जो फूल है जो बरसात में खूब खिलता है और गर्मियों में भी खिलता रहता है वो है मुसंडा। दोस्तों, मुसंडा ये कोई फूल नहीं बल्कि इसकी जो खूबसूरती है वो इनके पत्तों में होती है। इसके जो आगे के पत्ते होते हैं इस तरह से बिल्कुल रेड हो जाते हैं और यही जो है इसकी खूबसूरती है। ये जो है बिल्कुल जब तक बहुत ज़्यादा तेज़ सर्दी नहीं होती तब तक बहुत अच्छे से खिलते रहते हैं। जब बर्फ़ पड़ती है उस समय ही जो है इसके पत्ते बिल्कुल गिर जाती हैं, पौधा बिल्कुल मरा मरा सा लगता है। लेकिन फिर से जैसे ही थोड़ी सी गर्मी आने लगती है तो इसमें जो है पत्तों से ये पौधा पूरी तरह से भर जाता है। इस पौधे को ज़्यादा पानी से बचाना चाहिए। जो नमी वाली मिट्टी है बहुत ज़्यादा तो वो इसको पसंद नहीं है, तो इसको जब भी लगाए तो सॉइल में आप रेता ज़रूर मिक्स कर लें। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि चाहते हैं कि उनके घर में जो है बिल्कुल 365 दिन फूल बना रहे, ऐसा कोई पौधा अगर आप चाहते हैं तो वो पौधा जो है जेट्रोफा है, जिसको कि आप इस समय स्क्रीन पर देख रहे हैं। दोस्तों, ये जेट्रोफा के जो फूल है एकदम जो है साल के 365 दिन आते रहते हैं। थोड़ा बहुत बीच बीच में कभी कम कभी ज़्यादा ये तो हो सकता है, लेकिन बिना फूलों का ये पौधा रहे ये सिर्फ तभी हो सकता है जब आप इसकी पूरी तरह से कटाई छटाई कर दें। अदरवाइज़ अगर आप कटाई छटाई नहीं करते हैं तो इसमें हमेशा ही इस तरह से फूल बने हुए रहते हैं और इस पौधे में कटाई छटाई की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि इसके जो ब्रांचेज है अपने आप मल्टीप्लाई होते रहते हैं और चारों तरफ से जो है बराबर होकर के एक अच्छा सा शेप ले लेती हैं। इसके पत्तों का पैटर्न आपको कई तरीके के मिल सकती हैं। इसमें जो है प्लेन पत्ते भी होंगे और इसमें जो है कुछ डिज़ाइन वाले पत्ते उस तरह के भी होंगे, लेकिन जो फूल है वो एक ही तरह के होते हैं, लेकिन जो कलर है फूलों का वो अलग-अलग कलर आपको मिल सकते हैं। लेकिन मोस्टली जो है रेड और जो पिंक है इसी में ही आपको ये फूल दिखाई देते हैं। बिल्कुल लो केयरिंग पौधा है और आसानी से किसी भी तरह के मिट्टी में लग जाता है। बस आप इसको बीच-बीच में जो सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र है उसको देते रहे। दोस्तों जो नेक्स्ट फ्लावर आप यहाँ पर देख रहे हैं बिल्कुल वाइट और उसके अंदर रेड रेड, इसका नाम है ब्लीडिंग हार्ट। या दोस्तों इसका नाम है ब्लीडिंग हार्ट और बहुत ही सुंदर देखने में ये पौधे लगते हैं। इसके फूल बहुत सुंदर होते हैं और इसके फूल केवल इस कलर में नहीं बल्कि इसके अलावा दूसरे कलर में भी मिलते हैं, लेकिन सबसे अच्छा जो कॉम्बिनेशन है वो वाइट के ऊपर रेड वाला भी है। हालांकि पर्पल के ऊपर रेड ये कलर भी आपको बहुत जगह देखने को मिल जाता है। इस पौधे को आप लगा सकते हैं। इसके लिए आप जो है 12 इंच के गमले में इसको लगा सकते हैं। शुरू में अगर पौधा ज़्यादा छोटा है तो इसको 10 इंच के पॉट में लगाएं। और इसमें जो सरसों की कली का लिक्विड फर्टिलाइज़र है और केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो आप बीच बीच में देते रहें। 15 या 20 दिन में एक बार जो है आप कोई भी कीटनाशक का स्प्रे इसके ऊपर कर दें, जिससे कि कीड़े मकोड़ों का अटैक इसमें ना हो। दोस्तों अगला जो ये पौधा देख रहे हैं बहुत ही सुंदर सा ये पौधा है गुलमोहर का। दोस्तों ये गुलमोहर की ड्वार्फ वैरायटी है, बहुत ही सुंदर लगता है और गमले में आसानी से हो जाता है। इसको चाहे तो आप 12 इंच के पॉट में भी लगा सकते हैं, चाहे तो उससे बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं। और ये पौधा जो है बीज से भी आसानी से तैयार हो जाता है। तो कहीं पर अगर आपको ये पौधा दिखाई दे तो उसके बीज जो है आप वहाँ से ले आए। इसमें जो है पीले कलर का भी आता है और ये जो रेड कलर है, रेड के बीच बीच में हल्का सा पीलापन है तो ये भी होता है। तो दोनों ही पौधे जो है बीज से आसानी से हो जाते हैं और बीज से अगर आप लगाते हैं तो एक साल के अंदर ही ये जो है फूल देने लग जाता है। इसको आप 12 इंच तक के पॉट में जो आराम से लगा सकते हैं। शुरू में जब पौधा तैयार करें तो छोटे पॉट में लगाएं और अगर आप नर्सरी से खरीद करके ला रहे हैं तो डायरेक्टली आप 12 इंच के पॉट में इसको लगा दें। बाद में एक साल या 1.5 साल बीतने के बाद अगर आप बड़े पॉट में करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो 12 इंच तक के पॉट में भी आप इसको रख सकते हैं। लेकिन उसके लिए इसके जड़ों को थोड़ा सा आप हल्का हल्का प्रूनिंग करके दोबारा से आप इसको रिपोर्ट करें। और रिपोर्टिंग का समय जो है आप बरसात का समय रखें या तो मार्च का महीना रखें।
दोस्तों ये जो खूबसूरत सा फूल आप देख रहे हैं ये है स्थल पद्म। यहाँ दोस्तों इसमें एक ही ब्रांच पर आप देख रहे होंगे कि अलग अलग कलर के फूल हैं, कोई तो बिल्कुल पिंक है और कोई बिल्कुल सफ़ेद। दोस्तों ये जो फूल है सुबह सुबह जब खिलता है तो बिल्कुल वाइट कलर में होता है और दोपहर आते आते फिर ये हल्का सा पिंक हो जाता है और शाम तक बिल्कुल गाढ़ा पिंक ये हो जाता है। कई बार जब जो है ये ज़्यादा ठंड पड़ती है या जिसमें बादलों वाला मौसम होता है तो ऐसे में जो है ये फूल 2 दिन या 3 दिन तक भी टिके हुए रहते हैं और जब अगले दिन कोई नया फूल खिलता है तो वो सफ़ेद होता है और जो पिछले दिन वाला फूल होता है वो जो है गुलाबी या जो है इस तरह से रेडिश होता है। तो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। अलग अलग कलर के जो फूल है वो हमें एक साथ दिखाई देते हैं। केयरिंग इसकी बहुत आसान है और ब्रांच से भी आप इसको लगा सकते हैं। अगर शुरू में आप इसको कटिंग से लगा रहे हैं तो लगभग 10 इंच के कटिंग लेकर के आप 6 इंच के पॉट में लगा सकते हैं। दोस्तों ये जो पौधा आप देख रही हैं ये है जिंजर लिली। यह दोस्तों जिंजर लिली बहुत ही सुंदर जो है दिखाई दे रहा है और ऊपर ऐसा लगता है इसके फूल की वाइट कलर के जो बटरफ्लाइज है वो ऊपर बैठे हुए हो और इसके जो पत्ते होते हैं वो बिल्कुल जिंजर की तरह होते हैं और साथ ही साथ इसके नीचे जो गांठ होती है या इसके जो राइजोम होती है वो भी बिल्कुल जिंजर या अदरक की तरह ही लगता है। लगाना बहुत ही आसान है। अगर एक भी राइजोम इसका आपने लगा दिया तो वहीं से ये जो है बढ़त लेने लग जाएगा और 1-1.5 साल के अंदर जो है पूरा पॉट इस तरीके से ये फिल कर लेगा। देखने में बहुत खूबसूरत इसके पौधे भी होते हैं शुरू में जब इसमें फूल नहीं होते और साथ ही साथ जो फूल भी हैं वो भी बहुत सुंदर लगते हैं। दोस्तों अगला जो आप ये फूल देख रही हैं ये है लैंटाना का। और लैंटाना में दोस्तों बहुत सारे कलर होते हैं। इसमें आपको रेड मिल जाएगा, येलो मिल जाएगा और इसमें जो है पर्पल, ब्लू इस तरह के कलर भी मिलेंगे। साथ ही मिक्स कलर भी आपको मिलेगा, यानी कि एक ही फूल के अंदर कई तरीके के कलर होंगे। और ये जो है बहुत आसानी से उगने वाला पौधा होता है, किसी भी कंडीशन में ये हो जाता है और छोटे पॉट में भी ये हो जाता है। आप में से बहुत सारे लोग सोचे होंगे कि इसको आपने जो है सड़क के किनारे देखा है, लेकिन वो इसके जो है वाइल्ड वैरायटी होती है और ये जो है नर्सरी में डेवलप किया हुआ है। इसमें जो है छोटे में ही फ्लावरिंग होने लगती है। इससे बहुत अच्छा हैंगिंग भी तैयार हो सकता है।
दोस्तों इसको अगर आप 12 इंच तक के पॉट में लगाएंगे तो बहुत अच्छा पॉट पूरा भरा भरा दिखाई देगा और रंग बिरंगे फूलों से आपका जो पॉट है वो हमेशा भरा हुआ रहेगा। पूरे गर्मी बरसात में ये फूल बने हुए रहते हैं। सर्दियों में भी मैंने इसके फूल को देखा है, तो इसको भी आप ज़रूर से अपने गार्डनिंग में शामिल करें। सभी पौधों में जो मिट्टी है वो नॉर्मल बनाएं, यानी कि इसमें एक भाग मिट्टी, एक भाग जो भी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट है वो मिला ले और एक भाग रेता मिला ले। अगर इसको मिला करके आप कोई भी पौधा लगा देते हैं तो बहुत अच्छे से चलेगा। बाकी आप घरेलू खाद जो भी आप यूज़ करते हैं, किचन वेस्ट वगैरह या सब्जी फल उसके वेस्ट जो भी है तो उसका यूज़ कर सकते हैं और उससे अपने गार्डनिंग को कर सकते हैं। और कीटनाशक आप हर 15 दिन में कुछ ना कुछ इसमें यूज़ करते रहे तो कीड़े मकोड़ों का अटैक भी इससे नहीं होगा। उम्मीद है दोस्तों आज का जो ये वीडियो है आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आगे भी आप इसी तरीके से इस चैनल के साथ बने रहेंगे। नमस्कार।